दूप के साथ तापमार में गिरावट से गलन बरकरार रहेगी बारिश थमने के बाद बौसम में बदलाव देखा जा रहे रविवार और सोमवार को सुबह में हलका कोरा नजर आया था नौ बज़े के बाद दूप निकली तो सडको पड़ से कोरा हट गया था इससे वाहन चालकों को रहात मिलती नजर आई दूपहर बारा बज़े के बाद से अच्छी दूप के लिए लेकिन बरफीली हवाय गलन का एसास कराती रही दूप सेकने के लिए लोग घरों की छतों पर और पार्कों में निकल आए कई लोग साफताहिक अकाश होने से दोस्तों परिवारों के साथ मस्ती के लिए भी पार्क पहुंचते नजर आए बजारों में उड़ी भीड गलन से बचने के लिए बाहर निकले लोग बजारों में भी खरितारों की भीड रही जलन से बचिने के लिए बाहर निकले लोग अपने शरीर को पूरी तरह से ढखे दिखे नियुआंतम पारे में होगी गिरावट रविवार को नियंतम ताप्मान 8 डिग्री सेल्शेस और अधिकतम ताप्मान 22 डिग्री सेल्शेस दर्ज हुआ है न्यूंते में अधिक्तम तापमान समान्य से कमच 2-2 डिगरी अधिक तरज हुआ है मौसम विज्यानिक के मुताबिगाज तापमान में गिरावट की संभावना बरकरार रहेगी वर्तमान में उत्तरपूर्व की दिशाख से हवा चल रहे है हवा की रफतार 10 किलो मीटर प्रती घंटा नापी गई है अगामी दिनों में हवा की रफतार बढ़ेगी इससे सुबा की समय कोरा तो कम रहेगा लेकिन गलन बरकरार रहेगी देश दुन्या की तमाम खबरों की नतीजे देखने के लिए देखते रहे है